आजादी के इतने वर्ष बाद भी माधोपुर गाउं के लोग विकास से कोसुदूर है जलजमाव से गाउं के लोग काफी परिशान है वही बरसात के दिनों में ग्रामिनों की परिशानी और बढ़ जाती है बारिश होने से गाउं की सड़ के तलाब में तबदील हो गई है जिससे लोगों को आवागमन में काफी परिशानी होती है वही जलजमाव से मच्छर का प्रकोब भी बढ़ गया है ग्रामिनों का कहना है कि वर्तमान समय में कोरोना से पूरी दुनिया डर के साए में जी रही है वही माधोपर गाउं में जलजमाव से लोग मलेरिया से पीड़े थोड़ है इस गाउं के लोगों में कोरोना से जादा मलेरिया का भैज जादा है वहीं गाउं की महिला मुंद्रिका देवी ने बताया कि पंचायत के मुख्या शिफ कुमार राय की मौत हो गई है। उन्होंने गाउं में नाली निर्मान करवाने का आश्वासन दिया था जो उनकी मौत के साथ ही खत्म हो गया है। वहीं प्रभारी मुख्या ग्रामिनों की बात नहीं सुनते हैं। साथी अन्य जन प्रतिनीदी भी माधवपुर गाउं की सुद नहीं ले रहे हैं। गुंजरी देवी ने बताया कि उन्होंने जिला प्रसाशन से इस दिशा में आवश्यक पहल की मांगी है। वहीं गंग्या देवी ने कहा कि माधवपुर गाउं की सरकों को जल से जल दुरस्त नहीं किया गया तो ग्रामिन सरक पर उतरने को बादे होंगे। है। नूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहें लगाता.in के साथ